वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको यह बताना चाहता हूँ कि मैं सारी चीजे सबसे पहले टेलिग्राम पे शेयर करता हूँ तो यह मेरा टेलिग्राम का ओफिशल चानल है जैसे कि यह वाली जो मिंट जेनेसिस एनेफटी के टास्क मैंने यहाँ पे शेयर किये थे तो सबसे पहले मैं चीजे यह शेयर करता हूँ और मैं उम्मीद करता हूँ आप मेरे टेलिग्राम चानल को फॉलो करेंगे तो हेलो दूस्तों कैसे हो आप मैं हूँ आपका क्रिप्ट दोस्त और आज मैं और एक अलफा आपके लिए लेके आया हूँ तो जैसे कि आप जानते हूँ सतोशी वीएम जो हाइप उसने क्रिएट की थी बिटकोइन लेयर टू की उसी तरह अभी बिटकोइन लेयर टू के काफी जादा प्रोजेक्ट ऑनलाइन आ रहे हैं और उनके टेस्टनेट भी लाइव हो चुके हैं तो उसमें ही सबसे एक बारे में ट्विट किया था उनके ओफिशल ट्विटर पर तो जैसे उनने कहा है डिलाइटेट टू कोलाबरेट बीटू नेटवर्क इस बिटकोइन लेयर टू नेटवर्क इंप्लिमेंटेट जेके रोल अप एंड ऑन चैन लॉजिकल के कमिटमेंट वेरिफिक्शन मेकैन तो ये एक ओफिशल कोलाबरेशन भी है और इनके टेसनेट के टास्क भी लाइव हो चुके है याद रखिएगा ये रेफर के थ्रूई या इसमें आप पार्टिसिपेट कर सकते हो तो इसकी सारी लिंक्स मैं आपको नीचे दे दूँगा यूनिसर्ट आप लॉगिन करने क वक्ते आपको यहाँ पर टेसनेट सिलेक करना है टेसनेट सिलेक करने के बाद ये आपका टेसनेट का एडरेस रहेगा और ये आपका यहाँ पर बैलेंस शोगा जब आप पहली बार करोगे तो इस पर कोई भी बैलेंस नहीं शोगा बस ये बिटकोईन टेसनेट एक्टिव कर सकते हो तो जैसे कि यह एक है इसकी link मैं आपको नीचे दे दूँगा आपको यहाँ पर अपना wallet डालना है जो आपने Unisat में यहाँ से copy किया था यह copy करके यहाँ पर आप send testnet bitcoins पर click कर सकते हो तो देखिए अभी 0.0001 tokens मेरे bitcoin wallet में आएंगे एक और एक faucet है उसकी link में मैं आपको description में दे दूँगा जहाँ पर आपको पुड़े जादा amount of bitcoin faucet के दुप में मिलते हैं तो अभी इन task को शुरू करते हैं उससे पहले आपको B2 network का wallet भी setup करना होगा तो पहले B2 network क्या है उसके बारे में जानते हैं तो B2 network is a ZK proof verification commitment roll up on bitcoin EVM compatible है bitcoin address और ethernet address को आप कर सकते हो past and cheap है safe and trust है इसका सारा documents की link में आपको नीचे दे दूँगा यहाँ पे नीचे overview में इसकी सारी details दी है और हमें for users में जाके यहाँ पे B2 wallet कैसे proxy install करते हैं उससे देखना है तो इस पे click करते हैं आपको कुछ पढ़ने की ज़रुवत नहीं मैं आपके लिए easy कर देता हूँ हमें इस link पे click करके exif folder download हो जाएगा हमें सिर्फ उसकी ज़रुवत है तो उसके लिए हमें यहाँ पे extension tab में जाके manage extension पे click करना है यह click करने के बाद आपको यहाँ पे right hand side में developer mode दिखाए देगा उससे developer mode को on करना है जैसे आप on करोगे यहाँ पे आपको pack extension update और load unpacked का option आएगा तो आपको load unpacked पे click करना है यह जो wallet download हुआ है उससे select करना है select folder करना है तो यह extension यहाँ पे load हो जाएगी और जैसे कि आप यहाँ देखते हूं मैं आपके लिए pin कर देता हूं तो यह extension यहाँ पे load हो गई अभी हम यहाँ पे जब इसे खोलेंगे तो यहाँ पे please refresh का option है आएगा तो आपको इसे refresh करना है उसके लिए आप क्या करोगे आपको Ctrl F5 कर होगे यह refresh हो जाएगा तो refresh करने के लिए आपको क्या करना है आपको इनकी यह website के ओपर आना है फिर यहाँ पे click करना है और यहाँ पे अगर आपको अगर वो link कर आया होगा कि refresh करें तो इस page पे आने के बाद आपको Ctrl F5 दबाना है उसके बाद आपकी यह extension work करनी शुरू हो तो इसके लिए हमें Unisat Wallet को या OKX Wallet जो आपके पास है मैं prefer करूँगा Unisat Wallet करिये क्योंकि Unisat Wallet के साथ इनकी partnership भी हुई है तो वहाँ पे हमको benefit of advantage भी रहेगा account को connect करेंगे यह करने के बाद आप जैसे देखोगे यहाँ पे यह same address है last में 7HG के जो मेरे Unisat Wallet के testnet में है तो यह हो जाने के बाद इनके जो task है वो हमें complete करने इसकी link मैं आपको नीचे description में दे दूँगा तो basic से task है जैसे हम galaxy में करते हैं तो सबसे पहले हमें discord network के discord में join होना है तो सबसे पहले हमें connect wallet करेंगे Unisat Wallet को select करेंगे sign in करेंगे यह हो जाने के बाद यहाँ पे refer core का option आएगा हमें उसे confirm करना है और यह हो जाने के बाद अपकी ranking यह पे show होगी तो यह अभी अभी शुरू हुआ है लगबक 8-10 दिन से तो make sure मेरे refer code को use करियेगा ऐसे video बनाने में काफी महनत और research लगती है तो चलिए अभी इनके task को complete करते हैं तो इनके discord में join होते हैं इसके ब बाद हमें उनके इसके बाद हमें deposit करना है BTC को from Bitcoin testnet to B2 testnet तो इसे भी start करते हैं तो link क्लिक करने के बाद interface कुछ इस तरह एक है सबसे पहले यहाप पर connect wallet करेंगे make sure आपके पास थोड़े fund हो इस activity को करने के लिए तो आप यहापे BTC से लेक करेंगे नीचे fund दिखाए दे र 1 और इसको हम B2 network पे deposit कर देंगे तो deposit पे क्लिक करेंगे transaction को sign in कर देंगे और यह हमारी transaction progress में है अगर आपको इसे track करना है तो यह testnet.meme pool पे चला जाएगा आपको आपकी transaction यहापे process होती होई दिखाई देगी तो आपकी transaction आपको यहापे process होती होई दिखाई देगी यह testnet network है यह testnet network है तो अभी आगे बढ़ते हैं तो यह transaction हो जाने के बाद हम हमारे इन task को check करते है complete हुए है या नहीं थोड़ा सा delay लग रहा है इनको verify करने के लिए तो हमारा यह वाला task भी complete हो गया है इसके बाद जो main task है कि हमको referral के through points अन करने है तो make sure मेरे इस link को जो मैं फाइदा होगा तो मैं उम्मीद करता है आपको इस वीडियो से फाइदा हुआ होगा make sure इनके task को जरूर complete करिएगा नीचे links मैं आपको दे दूँगा तो मिलता हूँ अगली वीडियो में तब तक अपना ख्याल रखिए कुछ अच्छा कीजिए कुछ नया कीजिए कुछ बड़ा कीजिए बबाए